नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूँ मनीषा। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार, क्योंकि आप सभी ने मुझे बहुत सारी बधाइयाँ दी हैं हमारी marriageanniversary पे, और आप सभी का प्यार यूँ ही हमारे चैनल के साथ और हमारे साथ बना रहे, मैं ऐसी उम्मीद करती हूँ। और मैं आपके साथ अपना पूरा दिन मैंने कैसे बिताया, एनिवर्सरी वाले दिन मैंने क्या-क्या किया, कैसे डिनर किया, लंच किया, क्या मैंने सभी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि आप भी मेरी फैमिली हो और आप सभी जानना चाहते हैं कि मैं कैसे रहती हूँ, कहाँ कैसे, बहुत सारे क्वेश्चन आप सभी के मन में आते हैं। तो मैंने सोचा मैं छोटा सा ब्लॉग आपके लिए तैयार करूँ, तो कोई गलती हो जाएगी तो मुझे माफ़ करिएगा, क्योंकि मैं ब्लॉग कभी बनाती नहीं हूँ और आप सभी के रिक्वेस्ट और कमेंट पे मैंने ये वीडियो शेयर की है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं सुबह की बात करूं तो सुबह सवेरे हम लोग गंगा स्नान को गए थे। जैसे कि आप सभी को पता है कि हम लोग प्रयागराज से बिलोंग करते हैं और प्रयागराज में त्रिवेणी संगम है, माता गंगा के दर्शन और स्नान की बहुत बड़ी महिमा और महत्वता है, तो हम लोग हमेशा जाते हैं। तो ये देखिए हम लोग गंगा के तट पर आ चुके हैं और सबसे पहले मैं आप सभी को माता गंगा के दर्शन कराना चाहूँगी। बहुत ही शुद्ध और पवित्र जल होता है माँ गंगा का, तो आप अपने घर में स्टोर करके ज़रूर रखा करें। और इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पे गंगा स्नान किया और वहाँ पर दूध वगैरह चढ़ाया जाता है, पूजन किया जाता है, वो सभी करके स्नान दान करने के बाद हम लोग यहीं पर बड़े हनुमान जी हैं जो लेटे वाले हनुमान जी के नाम से प्रसिद्ध हैं, तो वहाँ पे दर्शन आदि करके दान पुण्य करते हुए सभी ये छोटे-छोटे धार्मिक कार्य करना भी चाहिए और हम सभी करते हैं। इस तरह से करते हुए घर वापस आ गए हैं और अभी बज चुके हैं सुबह के आठ और इस समय हम लोग बहुत जोरों की भूख लगी हुई है, तो चलिए फटाफट से कुछ नाश्ता भी कर लेते हैं। तो नाश्ते में हम लोग घर का ही नाश्ता ज़्यादातर रेफर करते हैं, तो हमने यहाँ पे फटाफट से बनाया है पोहा, जो कि बहुत जल्दी बन जाता है और कम घी तेल में। तो ये देखिए मैंने पोहा बना लिया है और बहुत ही कलरफुल बना है। तो ये है पोहा रेडी हो चुका है, इसे मैं सर्विंग बाउल में ले लेती हूँ और इसके साथ में चलेगी चाय। तो चाय भी मेरी रेडी हो चुकी है और घर पे ज़्यादा लोग नहीं हैं, मैं हूँ, मेरे हस्बैंड है और मेरा बेटा है। तो ये तीन कप चाय मेरी रेडी है। और चाय नाश्ता होने के बाद में लंच में मैंने क्या बनाया है वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगी। तो कुछ खास मैंने नहीं बनाया है क्योंकि शाम को हम लोगों का प्रोग्राम है बाहर जाने का। तो ये देखिए मेरी थाली हो चुकी है रेडी और हमने बनाई है यहाँ पे पकौड़े वाली कढ़ी, क्योंकि मेरे बेटे को सिंपल कढ़ी जो होती है वो अच्छी नहीं लगती है। तो पकौड़े वाली कढ़ी के साथ में आलू परवल की सूखी सब्जी है, सिंपल, इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं हैं। और इसके साथ में लौकी वाला रायता जो कि राई के साथ में बनाया जाता है।
और सूखे सैलड हैं, जो कि सिंपल हम इंडियंस के यहाँ प्याज और खीरा, मूली जो होता है वही साधारण, और इसके साथ में रोटी और चावल। तो ये है दोपहर की थाली। और शाम को हम लोग डिनर के लिए जाएंगे, तो यदि हो सकेगा तो आपके लिए वीडियो ज़रूर शूट करेंगे। तो चलिए बाहर चलते हैं और हम लोग यहाँ पे सिविल लाइन्स है, वहाँ पे जाते हैं डिनर के लिए। और ये देखिए आ चुके हैं और थोड़ी ही वीडियो बना पाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों के सामने ऐसे वीडियो बनाना मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगता है बाहर का। मैं अक्सर अकेले रूम में बनाती हूँ तो पब्लिक प्लेस में मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है। तो ये देखिए हम लोग आ चुके हैं डिनर के लिए और यहाँ पे क्या-क्या हम लोगों ने ऑर्डर किया था वो भी मैं आपको थोड़ा सा क्लिप दिखाना चाहूँगी। इस तरह से ये आप देख सकते हैं।